सो hey guys, ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है बिकॉज अगर आप online smartphone खरीदते थे तो अब रूल पूरा चेंज हो गया है। यहाँ पे गाइस मैं आपको मेरे साथ क्या एक्सपीरियंस है वो भी एकदम 100% रियल शेयर करूंगा और मैं बहुत दिन से इसके ऊपर काम कर रहा था और मुझे बहुत सारी जानकारी मिल गई। यहाँ पे गाइस Amazon flipkart के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं और अगर आप smartphone Amazon या फिर flipkart से खरीदते हो या फिर खरीदने का सोच रहे हो तो प्लीज़ ये वीडियो बहुत प्लीज़ ये वीडियो पूरा देखना, सीरियसली आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलने वाली है। यहाँ पे गाइस flipkart जो है पहले ये चीज़ कर चुका था और amazon ने भी अब ये कर दिया है। मैं बात कर रहा हूँ गाइस, अगर आप कुछ भी smartphone या फिर कोई भी इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट खरीदते हो, मैक्सिमम इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट अब अगर आप Amazon या फिर flipkart से खरीदते हो तो flipkart ये चीज़ पहले ही कर चुका था। लाइक अगर आप कुछ भी खरीदोगे तो सेवन डे returnable रिप्लेसमेंट भी था। पहले returnable आया, लाइक आप सात दिन में कुछ भी होता है बिना बेझिझक बिना कोई क्वेश्चन के आप अपना प्रोडक्ट रिटर्न कर सकते थे। बट उसके बाद क्या आया कि आप रिप्लेस कर सकते हो। लाइक अगर आपके मोबाइल में या कहीं पे भी कुछ प्रॉब्लम है तो डिलीवरी बॉय आएगा, वो देखेगा कुछ प्रॉब्लम है, सही में कुछ प्रॉब्लम है तब वो रिप्लेस करेगा और वो डायरेक्टली हो जाता था। तो दूसरा ये हो गया। अब तीसरा खत्म पूरा गाइस, यहाँ पे दोनों रूल खत्म हो गए, तीसरा रूल आ गया है। तीसरा रूल ये है, ये चीज flipkart पहले कर चुका था। लाइक अगर आप कुछ भी खरीदोगे तो seven day service centre replacement आ गया है। तो लाइक आप कुछ भी खरीदो, कुछ भी इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट, चाहे वो smartphone, कैमरा या फिर हेडफोन वगैरह जो भी है, मैक्सिमम आप लोग देख लेना वहां पे शो कर देता है service centre service centre replacement है या फिर रिप्लेसमेंट है या फिर returnable है। तो यहाँ पे गाइस आप लोग देखना, कभी भी कुछ खरीदोगे तो प्लीज एक बार जरूर से चेकआउट कर लेना। आगे मैं आपको बता रहा हूँ क्या होने वाला है। लाइक आप कुछ भी खरीदोगे, लाइक अगर उसमें कुछ भी प्रॉब्लम है, लाइक मैंने रेडमी का smartphone खरीदा, उसके डिस्प्ले में कुछ प्रॉब्लम था, अब मुझे उसको रिटर्न करना है, तो मुझे ऐसा लगा पहले रिटर्न वाला था तो चलो ठीक है, अब रिटर्न नहीं होता कम से कम रिप्लेस तो होगा, दूसरा फोन आएगा उसके बजाय, तो flipkart मेरे को ला कर देगी। बट ऐसा नहीं है, आपको जाना पड़ेगा service center, उसके बाद आपको वहां पे जॉब शीट बनवाना पड़ेगा, देन वहां पे गाइस बहुत सारा झिकझिक करेंगे वो लोग और उसके <laughs> बाद वो लेंगे या फिर नहीं लेंगे, वो मतलब उनके ऊपर डिपेंड है। अब पूरा डिपेंडेड है कंपनी के ऊपर, जो भी कंपनी का आप smartphone या फिर जो भी कंपनी का आप इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट खरीद रहे हो। तो उसके बाद गाइस ये चीज flipkart में तो ऑलरेडी था, आपको पता होगा, बट ये चीज Amazon में नहीं था। लाइक Amazon से रिटर्न हो जाता था, रिप्लेस हो जाता था, बट अब Amazon भी हर प्रोडक्ट को जो है service center रिप्लेसमेंट डाल दिया है और ये सही भी है। बहुत लोग जानबूझकर फोन मंगा के रिप्लेस कर देते थे, रिटर्न कर देते थे, ऐसा भी होता था। अब गाइस अगर आप लाइक कुछ भी खरीदोगे इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट, आप एक बार जरूर से चेक कर लेना कि वो returnable है, रिप्लेसमेंट है या फिर service center रिप्लेसमेंट है। क्योंकि मैं आपको बता रहा हूँ, लाइक मेरे सिटी में, मैं डिस्ट्रिक्ट में रहता हूँ, यहाँ पे एक भी किसी भी ब्रांड का service center नहीं है। अभी अभी शायद यहाँ पे सैमसंग का खुला है, वो भी मतलब थर्ड पार्टी टाइप का है। तो अगर आपके फ़ोन में प्रॉब्लम आएगा और लाइक मेरे घर से किसी भी टाइप का service center में अगर मेरे को जाना है तो मेरे को डेढ़ सौ किलोमीटर दूर जाना पड़ेगा। और अगर आप भी एक छोटे सिटी से हो, वहाँ पे service center नहीं है, तो आप लोग सोच लो कितना बड़ा इशू होने वाला है। मैं आपको बताऊंगा इस लाइक कोई भी online smartphone खरीदता था वो इसलिए खरीदता था लाइक कुछ भी प्रॉब्लम होगा सात दिन में तो वो रिटर्न हो जाएगा। बट अगर आपके पास फ़ोन टूटा हुआ भी आएगा या फिर कैसा भी आएगा तो अब amazon या फिर flipkart इसकी जिम्मेदारी नहीं लेगा, आपको service center जाना पड़ेगा, उसके बाद ही कुछ हो सकता है। और मैं तो डर रहा हूँ लाइक फ़ोन में अगर ईटा <laughs> या फिर साबुन आ जाएगा फिर क्या होगा भाई उसका। तो मतलब मेरे ख्याल से amazon या flipkart जो भी एक्शन लेते हैं फिर वो मतलब पंद्रह दिन सात दिन लगाते हैं, पूरा का पूरा इन्वेस्टिगेशन होता है, उसके बाद कुछ होता है, शायद वही रूल है। बट अगर आपका प्रोडक्ट खराब निकलता है तो बहुत ज़्यादा दिक्कत में पड़ने वाले हो आप लोग। और मैं अपना रियल एक्सपीरियंस बता रहा हूँ। सबसे पहले ये सुन लो, कोई भी बंदा ऑनलाइन फ़ोन या फिर कुछ भी इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट इसलिए खरीदता था कि आ, हम अगर कुछ खरीदेंगे तो हम उसको सात दिन में अगर कुछ भी प्रॉब्लम आता है तो बेझिझक वापस कर सकते हैं और कोई भी इशू नहीं है। तो लोग ऑफलाइन मार्केट में नहीं जाते थे क्योंकि बिल बन गया है, अब ये वापस नहीं होगा, तो ऐसा सीन होता था। बट अब मैक्सिमम लोग, मतलब लोग अब बट जाएंगे, जिसको लाइक ऑफर ऑफर से कोई मतलब नहीं है वो नहीं जाएगा ऑनलाइन मार्केट में, वो ऑफलाइन मार्केट में जाएगा क्योंकि दुकान वाले पे ज़्यादा भरोसा है। और दुकान वाले ऐसे भी होते हैं लाइक अगर कुछ भी प्रॉब्लम आता है एक दो दिन में तो वो खुद से सर्विस कराते हैं, चाहे service center हो या ना हो, वो भेजते हैं, उसको ठीक करा कर देते हैं, सर्विस देते हैं। तो मैक्सिमम लोग ऑफलाइन मार्केट में भी बिलीव करते हैं। और हालांकि जो मतलब मोबाइल वोबाइल में ट्रस्ट नहीं करते, जो थोड़े अंदर गांव से आते हैं या फिर थो, जो थोड़े बड़े उम्र के हैं, वो लोग ये सब चीज़ करते हैं। और अपन जो युवा लोग हैं वो ऑनलाइन मार्केट में ज़्यादा बिलीव करते हैं। बट अब ऐसा नहीं है, मेरे को भी ऐसे ख्यालात आ रहे हैं लाइक अब मेरे को भी ऑफलाइन मार्केट में जाना पड़ेगा और लेना पड़ेगा चीज़ें, क्योंकि एक तो ये लोग चार पाँच दिन का टाइम लगाएंगे डिलीवरी में, देन उसके बाद डिलीवरी भी होगा और अगर प्रोडक्ट डिफेक्टिव आया तो वो अलग टेंशन। तो लाइक कुछ भी खरीदना है हम सेम डे जस्ट मिनट में हम लोग ले सकते हैं अगर हमारे सिटी में किसी शॉप में वो चीज़ अवेलेबल है। तो अब मेरे साथ क्या हुआ, मैं आपको रियल रियल स्टोरी सुनाता हूँ। लाइक मैंने रेड मैंने Redmi 13c smartphone खरीदा था, तो लाइक एक महीने पहले की बात है ये, और उसमें मेरे को छोटा सा एक डॉट दिखा। तो मैंने कॉल किया amazon को, amazon से मैंने खरीदा था, तो उन्होंने बोला कि ये प्रोडक्ट service center replacement है तो हम कुछ नहीं कर सकते। तो लाइक मुझे ऐसा लगा था तब तक कि कोई बंदा आएगा उसको रिप्लेस करके जाएगा, बट नहीं, ऐसा नहीं है। उन्होंने मुझे बोला कि आप service center जाइए, वहाँ से जॉब शीट बनवा कर लाइए। service center में अगर वो प्रोडक्ट अवेलेबल होगा तो आपको हाथों हाथ नया फ़ोन दे देंगे, या फिर वो इन्वेस्टिगेट करेंगे कि सही में ये प्रॉब्लम असली में है या फिर नहीं, या फिर वो मतलब रिप्लेस होगा। रिपेयर वाला तो कोई चांस ही नहीं है क्योंकि एकदम नया है, सेवन डे तो हम लोग रिप्लेसमेंट ले ही सकते हैं, कंपनी के थ्रू हो रहा है। और उसके बाद उन्होंने बोला अगर प्रोडक्ट वहाँ पे अवेलेबल होगा तो नया देंगे, नहीं तो आप जॉब शीट बनवा कर लाओ, देन जॉब शीट बनवा कर आप मुझे मेल करो यहाँ पे, देन उसके बाद हम लोग आपको नया फ़ोन भेज देंगे। ऐसा रूल है।
तो मेरे मन में एक क्वेश्चन था, लाइक मैंने पूछा कि मेरे घर से डेढ़ सौ किलोमीटर दूर service center है तो मैं क्या करूं और आने जाने के पैसे कौन देगा, मेरा इतना टाइम वेस्ट होगा उसका कौन देगा। तो उनका साफ कहना था कि ये हमारे ऊपर डिपेंड नहीं करता है, वो आपकी प्रॉब्लम है और आप इसके रिगार्डिंग जिस भी कंपनी का आपने smartphone खरीदा है, लाइक मैंने रेडमी का खरीदा है तो आप रेडमी कस्टमर केयर में बात कर सकते हैं। तो देन मैंने उसके बाद रेडमी कस्टमर केयर में बात किया, सेम चीज़ मैंने बोला कि बहुत दूर है, मैं नहीं आ पाऊँगा, दिन पूरा मेरा वेस्ट हो जाएगा, आने जाने का खर्चा कौन देगा और बहुत सारी चीज़ें हुई। तो वो बोले कि आप amazon से बात करो। देन फिर मैंने amazon को कॉल किया, देन amazon वाले बोले कि आप रेडमी से बात करो। तो यही चल रहा था। तो देन मेरे को थोड़ा सा गुस्सा आ गया, तो मैं amazon को फ़ोन करके थोड़ा हाइपर हो गया। देन उसके बाद मेरे को सीनियर मैनेजर से बात करवा गया और उन्होंने मुझे बोला कि आप रेडमी से बात करो, देन उनको बोलो कि वो ऐसा करेंगे। तो मैंने बताया कि उन-, वो नहीं मान रहे हैं, वो बोल रहे हैं service center जाना ही पड़ेगा, घर बैठे कुछ नहीं होगा, हम नहीं आएंगे। देन उन्होंने मुझे एक चीज़ बताया, लाइक आप किसी भी कंपनी का फ़ोन खरीद रहे हो उसका एक कस्टमर केयर नंबर होता है और एक सर्विस वाला ईमेल भी होता है जिसमें आप अपना प्रॉब्लम शेयर कर सकते हैं। तो वहाँ पे ईमेल करो, देन उसके बाद वो अपना जॉब शीट बनाकर भेजेंगे। तो उसके बाद क्या हुआ मैं आपको बता रहा हूँ, लाइक मुझे जो है मैंने ईमेल किया रेडमी को और मुझे एक रिप्लाई आया और वहाँ पे मुझे पूरा फील करना था लाइक क्या प्रॉब्लम है, मोबाइल का आईएमआई नंबर क्या है, साथ में प्रॉब्लम की फ़ोटोज़, प्रॉब्लम की वीडियोज़ वो प्रॉपरली शो होना चाहिए और उसको भेजने के बाद वो लोग मुझे जॉब शीट भेजते। तो ये सीन था गाइस और बहुत ज़्यादा लंबा प्रोसेस है। तो लाइक अगर जो जानकार नहीं है, लाइक वो प्रोडक्ट खरीदना बस जानता है, वो रिप्लेसमेंट कैसे लेगा और उसके आसपास service center नहीं है और तो आ, वो उतने दूर जाएगा और आने जाने का पैसा कौन देगा। तो बहुत सारा प्रॉब्लम है और ये भी बिल्कुल भी तय नहीं है कि आप service center उस वाले में जाओगे और वो बोल देगा कि हाँ हमारे यहीं होगा, हम वो बोल देगा हम थर्ड पार्टी दूसरी जगह जाओ, तब क्या करेगा बंदा। तो भाई बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है यार। अब आप लोग सोच लो, आप लोग कमेंट करो कि ऑफलाइन मार्केट सेफ है या फिर ऑनलाइन मार्केट अभी भी सेफ है इन सब मामलों में। हालांकि ये बहुत रेयर होता है कि प्रोडक्ट डिफेक्टिव आए ऐसा कुछ, लेकिन फिर भी डर तो बना रहता है ना। यही चीज़ अगर आप ऑनलाइन मार्केट में ना जाकर ऑफलाइन मार्केट में जाओगे, डायरेक्ट सेलर से फ़ोन खरीदोगे या फिर एक दुकानदार से फ़ोन खरीदोगे तो वो ट्रस्ट इशू टू एक्स हो जाता है और तुरंत आप अपनी आंखों के सामने वो प्रोडक्ट खोल सकते हो, खरीद सकते हो। बहुत सारे बेनिफिट है ऑफलाइन मार्केट में। ऑनलाइन मार्केट में अब बस एक ही बेनिफिट बचा है जो है अगर आपके पास क्रेडिट कार्ड है तो कभी-कभार कुछ ऑफर्स आ जाते हैं, बस एक ही बेनिफिट बचा है। बाकी आप ऑनलाइन से खरीदोगे आपका टाइम लेगा, चार दिन आने में लगेगा, then delivery, open box delivery, आप खोल नहीं सकते, एक्सपीरियंस ले नहीं सकते, वो लोग खुद खोल कर दिखाएंगे। तो ये बहुत सारा चोचला। तो <laughs> मैंने आपको हर चीज़ शेयर किया। प्लीज़ अब आप लोग कमेंट करिए कि किधर से फ़ोन खरीदना ज़्यादा बेहतर है अभी भी। और बस फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। होप आपको ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा पसंद में आया होगा। वीडियो अगर पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना, and thanks for watching guys.